UTTAR PRADESH की राजनीति से जुड़ी हुई कई खबरें सुनने को मिलती हैं, लेकिन अभी एक दिन पहले ही कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि मायावती को वो सीएम बनाना चाहते थे, लेकिन मायावती जो है वो ईडी और सीबीआई से डरी हुई, इसलिए कांग्रेस का उन्होंने साथ नहीं दिया। हमारे साथ डिप्टी सीएम केशव मौर्य जी हैं। सर, आप क्या सोचते हैं राहुल गांधी के स्टेटमेंट कि वो मायावती को आगे करके उनको सीएम बनाना चाहते थे?
राहुल गांधी जी को जब कांग्रेसी गंभीरता से नहीं लेती है तो मैं उनके बयान को कोई गंभीरता से नहीं लेता। बाकी ना भाजपा के संबंध में उनका कोई न सवाल है न जवाब है। मायावती जी के लिए उन्होंने जो भी कहा है तो मायावती जी ने मैंने देखा है जवाब दिया है। कांग्रेस स्वयं अपने को संभाल नहीं पा रही है तो वो दूसरे को क्या संभालेगी।
बीजेपी क्योंकि एक बड़े राजनीतिक दल के रूप में काम करती आ रही है इतने लंबे समय से, लेकिन कांग्रेस का बहुजन समाज पार्टी के साथ जिस तरीके से अंदर खाने अलायंस अब ये उजागर हो रहा है, इस पर क्या सोच रहे हैं आप?
देखिए, मैं स्पष्ट तौर से मानता हूँ कि जनता बहुत समझदार है और जनता का आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी के साथ है। इसी के कारण से भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ फिर से सत्ता में है। छल और प्रपंच की राजनीति करने वालों के समय जो थे वो अब समाप्त हो गए हैं। अब भाजपा है, भाजपा थी, भाजपा रहेगी।
ये कहा जा रहा है ईडी और सीबीआई बार बार इस चीज का जिक्र किया था कि उससे विरोधियों को डराया डराया जा रहा है।
कोई भी भ्रष्टाचारी और अपराधी और वो सत्ता से दूर है और यह नाम लेकर के सोचता है कि उनके भ्रष्टाचार की जांच ना हो, तो मुझे लगता है कि यह तो संभव ही नहीं है। अगर किसी ने भ्रष्टाचार किया है तो उसकी जांच होनी ही चाहिए और उस जांच के जो दोषी हों उनके खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए। इस दिशा में जब कोई कार्रवाई होती है तो ये चूँकि भ्रष्टाचार के दलदल में दबे हुए लोग हैं, इसलिए इनको लगता है कि कोई जांच ना करे, हमने जो भी पाप किया है, जो भी भ्रष्टाचार किया है, जो भी गड़बड़ियाँ किया है, उस पर पर्दा पड़ा रहे। लेकिन माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जब 2014 में हमारी सरकार बनी थी तो उसी समय कहा गया था कि ना हम खाएंगे और ना खाने देंगे, और जिन लोगों ने खाया है उसे भी निकाल करके गरीबों को बांट देंगे।
तो डर वही रहे हैं जिनके हाथ मैले हैं।
निश्चित तौर से।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए केशव मौर्य जी। इनका कहना है डर वही रहे हैं जिनके हाथ मैले हैं और न खाएंगे न खाने देंगे। कैमरा पर्सन नूर के साथ अभिषेक पांडे, BHARat SAMACHar, लखनऊ।